जैस्री कृष्णा आजम स्रीमत बागवद गिता के अध्याय तीन के स्लोक नमबर 6,7,8,9,10 पर चर्चा करेंगे कर्मे इंद्रियानी सयम्य ये आस्ते मन्सा समरण इंद्रिया अर्था अन्वी मुडात्मा मिठ्या चरह से उच्छते इस लोक में बगवान स्री केशन अर्चुन से कह रहे हैं कि जो व्यक्ति अपनी कर्म इंद्रियों यानि कर्म करने वाले आंगों को रोकता है लेकिन फिर भी मन से इंद्रियों के विशो को समरण करता है वह एक प्रकार से बर्मीत होता है और उसे मिठ्याचारी कहा जाता है लेकिन वे मन में बार-बार उनी चीजों को सूचता रहता तो उसका त्याग सिर्फ दिखावाए असली त्याग तब होता है जब मन में से भी उनी छावकवा नियंत्रन हो इस लोक से हमें यह सीख मिलती है कि हमें नैकेवल अपने कर्मों को सहमेत करें बल्कि अपने मन और अपने यही चारों पर भी नियंत्रन प्रठी सथीतव इंद्रियानि मंसा नियमार मर्पते अर्जुन करम में इंद्रियाई करमयोगं सक्तह सहय विश्यती इस लोक में बगवान श्रीकैर्षन करमयोग की मेतों को सुमझा रहे है स्री केर्शन कहते हैं कि जो व्यक्ति अपनी इंद्रियों को अपने मन के द्वारा नियंत्रण में रखता है और अपने कर्तव्य का पाल निम बिना किसी लगाओ के करता वही स्रेष्ट क्या लगता है नियत्म कुरू करम तवम करम जयायो है कर्मना सरीर यात्रा आपी चय तेन परसीद येद कर्मना अर्थाथ अपने नियत कर्म को करो तोकि कर्म ने करने की तुलना में कर्म करना स्रेष्ट है कर्म किये बिना तो तुमारी सरीर यात्रा भी पूरी नहीं हो सकती इस लोग में स्रीकेर्शन आर्जुन को कर्म की मैता बताते वे समझाते हैं कि कर्म से बचना धत कर्म ने करना उचीत नहीं है यहां कर्म के बारे में तीन मैतों पुर्ण बाते बताई गई है नियत कर्म हर व्यक्ति का कुछ कर्म निश्चीत होता है कर्तविय होता है जिसे करना अवश्यक है इसे नियत कर्म कहा जाता है कर्म का मैतों यदि हम कुछ भी कर्म ने करेंगे तो हमारी मूल भूधाफ शर्था उखता हो की पुर्ति भी नहीं हो दियु, करम की स्रेष्ठता, करम करना हमेश्या एकरम से स्रेष्ठ होता है सीख, कोई भी परिष्थिति ओ, हमें हमारे कर्टव्यों का पलन करते रहना चाहिए, यही सही जीवन जिने का मार्ग है यगा अर्थात कर्मनों अन्यतर लोको आयम करम बंदन तल अर्थम करम कौनते मुख्ट संग समाचार है अर्जुन यग अर्थात करतव्या और भक्ति के लिए किये गए कर्मों के अलावा अन्य सभी कर्म इस संसार में बंदन का कान बनते हैं इसलिए तू स्वार्थ से दूर रहकर उस यग के लिए कर्म कर यहां यग के लिए कर्म का अर्थ है जब हम अपना कर्म किये कर्म बिना किसी व्यक्तिकत लाव की इचा के लिए करते हैं वह कर्म यग का रूप ले लेता है यग अर्थात पर पवित्र उदेश है कर्म से बंद जब व्यक्ति इपने किसी स्वार्थ के लिए कर्म करता है तो वह कर्म के फल की चिंता में फस जाता है और उसका परिणाम जर्म-जन्मांतर के बंदन के रूप में होता है मुक्त कर्म जब कोई व्यक्ति किसी फल की इच्छा के बिना कर्म करता है व्यबंदन से मुक्त हो जाता है इस लोग से में सीख मिलती हैं में अपने कर्मों को समर्पन करते हुए और भगति की बाउना से करना चाहिए स्रिष्टी की सुरुआत में परजापती यानि बिर्माने यगों के साथ जीओं की रचना की और कहा कि इसके द्वारा तुम समिर्थ हो और यह यग तुमारी सभी इच्छाओं की पूर्ति करने वाला होगा यहां यग कार्थ है वे कर्म जो समाज और इस्वर के पर्ति करते हुए के रूप में किये जाते हैं अर्थात हमें अपने कार्यों को एक यग के रूप में बिना किसी स्वार्थ की इस्वर और समाज की सेवा के रूप में करना चाहिए अमारे साथ की तग्यान की पोजु में जूडेरे निकले दन्यवार राधे राधे